करतार सिंह सराभा भारत को अंग्रेजों की दासता से मुक्त करने के लिए अमेरिका में बनी गदर पार्टी के अध्यक्ष थे। भारत में एक बड़ी क्रांति के सिलसिले में उन्हें अंग्रेजी सरकार ने कई अन्य लोगों के साथ फांसी दे दी। 16 नवंबर 1915 को करतार को जब फांसी पर चढ़ाया गया, तब वे मात्र साढ़े उन प्रसिद्ध क्रांतिकारी भगत सिंह उन्हें अपना आदर्श मानते थे। करतार सिंह सरानवे सराभा, लुधियाना जिला ब्रिटिश भारत मौत 16 नवंबर 1915 लाहौर। ब्रिटिश भारत नागरिकता भारत राजनैतिक पार्टी गदर पार्टी धर्म जाट सिख माता पिता मंगल सिंह, पिता साहिब कौर, माता, पृष्ठभूमि व प्रारंभिक जीवन सराभा। पंजाब के लुधियाना जिले का एक चर्चित गांव है। लुधियाना शहर से ये करीब पंद्रह मील की दूरी पर स्थित है। गांव बसाने वाले रामा व सद्दा दो भाई थे। गांव में तीन पत्तियां हैं, सद्दा पत्ती, रामा पत्ती व अराया पत्ती। सराभा गांव करीब 300 वर्ष पुराना है और उन्नीस से पहले इसकी आबादी 2000 के करीब थी, जिसमें सात आठ सौ मुसलमान भी थे। इस समय गांव की आबादी 4000 के करीब है। करतार सिंह का जन्म 24 मई अठारह सौ छियानवे को माता साहिब कौर की कोख से हुआ। उनके पिता मंगल सिंह का करतार सिंह के बचपन में ही निधन हो गया था। करतार सिंह की एक छोटी बहन धन कौर भी थी। दोनों बहन भाइयों का पालन पोषण दादा बदन सिंह ने किया। करतार सिंह के तीन चाचा बिशन सिंह, वीर सिंह व बख्शीश सिंह ऊंची सरकारी पदवियों पर काम कर रहे थे। करतार सिंह ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा लुधियाना के स्कूलों में हासिल की। बाद में उसे उड़ीसा में अपने चाचा के पास जाना पड़ा। उड़ीसा उन बंगाल प्रांत का हिस्सा था, जो राजनीतिक रूप से अधिक सचेत था। वहां के माहौल में सराभा ने स्कूली शिक्षा के साथ अन्य ज्ञानवर्धक पुस्तकें पढ़ना भी शुरू किया। दसवीं कक्षा पास करने के उपरांत उसके परिवार ने उच्च शिक्षा प्रदान करने के लिए उसे अमेरिका भेजने का निर्णय लिया और 1 जनवरी 1912 को सराभा ने अमेरिका की धरती पर पांव रखा। उस समय उसकी आयु 15 वर्ष से कुछ महीने ही अधिक थी। इस उम्र में सराभा ने उड़ीसा के रेवनशाह कॉलेज से ग्यारहवीं की परीक्षा पास कर ली थी। सराभा गांव का रुलिया सिंह 1908 में ही अमेरिका पहुंच गया था और अमेरिका प्रवास के प्रारंभिक दिनों में सराभा अपने गांव के रुलिया सिंह के पास ही रहा। उनके बचपन की जीवन संबंधी क्षणों में ऐतिहासिकता के अंश उसके अमेरिका प्रवास के दौरान ही शुरू होते हैं।
जब उसके भीतर एक आज़ाद देश में रहते हुए अपनी राष्ट्रीय अस्मिता, आत्मसम्मान व आज़ाद की तरह जीने की इच्छा पैदा हुई। इस चेतना को प्राप्त करने की शुरुआत सैन फ्रांसिस्को की बंदरगाह पर उतरते ही शुरू हो गई थी। आव्रजन अधिकारी ने उससे अमेरिका आने का कारण पूछा था और सराभा ने बर्कले विश्वविद्यालय में उच्च शिक्षा प्राप्त करना अपना उद्देश्य बताया था। अधिकारी द्वारा उतरने की अनुमति न दिए जाने के प्रश्न के उत्तर में सराभा ने तर्कपूर्ण उत्तर देकर अधिकारी की संतुष्टि करवा दी थी। लेकिन अमेरिका के दो तीन महीने के प्रवास में ही जगह जगह पर मिले अनादर ने सराभा के भीतर सुषुप्त चेतना जगानी शुरू कर दी। एक बुजुर्ग महिला के घर में किराएदार के रूप में रहते हुए जब अमेरिका के स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर महिला द्वारा घर को फूलों व वीर नायकों के चित्रों से सजाया गया तो सराभा ने इसका कारण पूछा। महिला के ये बताने पर कि अमेरिका के स्वतंत्रता दिवस पर नागरिक ऐसे ही घर सजाकर खुशी का इजहार करते हैं तो सराभा के मन में भी यह भावना जागृत हुई कि हमारे देश की आज़ादी का दिन भी होना चाहिए। भारत से अमेरिका गए भारतीय, जिनमें से ज्यादातर पंजाबी थे, प्रायः पश्चिमी तट के नगरों में रहते और काम की तलाश करते थे। इन शहरों में Portland, Saint John, Astoria, Everett आदि शामिल थे, जहां लकड़ी के कारखानों व रेलवे वर्कशॉपों में काम करने वाले भारतीय बीस बीस, तीस तीस की टोलियों में रहते थे। कनाडा व अमेरिका में गोरी नस्ल के लोगों के नस्लवादी रवैये से भारतीय मजदूर काफी दुखी थे। भारतीयों के साथ इस भेदभावपूर्ण व्यवहार के विरुद्ध कनाडा में संत तेजा सिंह संघर्ष कर रहे थे तो अमेरिका में ज्वाला सिंह ठट्ठियां संघर्षरत थे। इन्होंने भारत से विद्यार्थियों को पढ़ाई करने के लिए अमेरिका बुलाने के लिए अपनी जेब से छात्रवृत्तियां भी दीं। करतार सिंह सराभा अपने गांव के रुलिया सिंह के पास कुछ समय एस्टोरिया में रहा। 1912 के आरंभ में पोर्टलैंड में भारतीय मजदूरों का एक बड़ा सम्मेलन हुआ, जिसमें बाबा सोहन सिंह भकना, हरनाम सिंह टुंडीलाट, काशीराम आदि ने हिस्सा लिया। ये सभी बाद में गदर पार्टी के महत्वपूर्ण नेता बनकर उभरे। इस समय करतार सिंह की भेंट ज्वाला सिंह ठट्टियां से भी हुई, जिन्होंने उसे बर्कले विश्वविद्यालय में दाखिला लेने के लिए प्रेरित किया, जहां सराभा रसायन शास्त्र का विद्यार्थी बना। बर्कले विश्वविद्यालय में करतार सिंह पंजाबी हॉस्टल में रहने लगा। बर्कले विश्वविद्यालय में उस समय करीब तीस विद्यार्थी पढ़ रहे थे, जिनमें ज्यादातर पंजाबी व बंगाली थे। ये विद्यार्थी दिसंबर 1912 में लाला हरदयाल के संपर्क में आए।
जो उन्हें भाषण देने गए थे। लाला हरदयाल ने विद्यार्थियों के सामने भारत की गुलामी के संबंध में काफ़ी जोशीला भाषण दिया। भाषण के पश्चात हरदयाल ने विद्यार्थियों से व्यक्तिगत रूप से भी बातचीत की। लाला हरदयाल और भाई परमानंद ने भारतीय विद्यार्थियों के दिलों में ब्रिटिश औपनिवेशिक सरकार के खिलाफ भावनाएँ पैदा करने में बड़ी भूमिका निभाई। भाई परमानंद बाद में भी सराभा के संपर्क में रहे। इससे धीरे धीरे सराभा के मन में देशभक्ति की तीव्र भावनाएँ जागृत हुईं और वह देश के लिए मर मिटने का संकल्प लेने की ओर अग्रसर होने लगा। अमेरिका में गदर पार्टी की स्थापना अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की विफलता के बाद में ब्रिटिश सरकार ने सत्ता पर सीधा नियंत्रण कर एक ओर उत्पीड़न तो दूसरी ओर भारत में औपनिवेशिक व्यवस्था का निर्माण शुरू किया, क्योंकि खुद ब्रिटेन में लोकतांत्रिक व्यवस्था थी, इसलिए म्यूनिसिपैलिटी आदि संस्थाओं का निर्माण भी किया गया, लेकिन भारत का आर्थिक दोहन अधिक से अधिक हो, इसलिए यहाँ के देशी उद्योगों को नष्ट करके यहाँ से कच्चा माल इंग्लैंड भेजा जाना शुरू किया गया। साथ ही पूरे देश में रेलवे का जाल भी। ब्रिटिश सरकार ने भारत के सामंतों को अपना सहयोगी बना कर किसानों का भयानक उत्पीड़न शुरू किया। नतीजतन 19वीं सदी के अंत तक आते आते देश के अनेक भागों में छिटपुट विद्रोह होने लगे। महाराष्ट्र और बंगाल तो इसके केंद्र बने ही। पंजाब में भी किसानों की दशा पूरी तरह खराब होने लगी। परिणामतः 20वीं सदी के आरंभ में ही पंजाब के किसान कनाडा, अमेरिका की ओर मजदूरी की तलाश में देश से बाहर जाने लगे। मध्यवर्गीय छात्र भी शिक्षा प्राप्ति हेतु इंग्लैंड, अमेरिका व यूरोप के देशों में जाने लगे थे। अमेरिका और कनाडा में भारत से काम की तलाश में सबसे पहले अठारह सौ पचानवे और 1900 के बीच कुछ लोग पहुँचे। अठारह सौ सत्तानवे में कुछ सिख सैनिक इंग्लैंड में डायमंड जुबली में हिस्सा लेने आए और लौटते हुए कनाडा से गुजरे। उनमें से कुछ वहीं रुक गए, लेकिन ज्यादातर Punjabi Malaya, Philippines, Hong Kong, Shanghai, Fiji, Australia और न्यूजीलैंड आदि देशों से सबसे पहले कनाडा और अमेरिका पहुँचे। 1905 में कनाडा पहुँचने वाले भारतीयों की संख्या सिर्फ 45 थी, जो 1908 में बढ़कर 2023 तक पहुँच गई। एक विद्वान के अनुसार 1907 में वहां 6000 तक भारतीय पहुँच चुके थे। इनमें से 80 प्रतिशत पंजाबी सिख किसान थे। 1909 में कनाडा में प्रवेश के कानून कड़े कर दिए जाने पर भारतीयों का रुख अमेरिका की ओर हुआ, जहां पर 1913 में भारतीयों की संख्या एक अनुमान के अनुसार 5000 थी।
हालाँकि डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अपनी पुस्तक इंडियन इन फॉरेन लैंड्स में इनकी संख्या पंद्रह हज़ार बताते हैं। इन भारतीयों में नब्बे प्रतिशत पंजाबी सिख किसान थे। कुछ मध्यवर्गीय विद्यार्थी थे। कनाडा और अमेरिका पहुँचे पढ़े लिखे भारतीयों ने शीघ्र ही वहाँ से भारतीय स्वतंत्रता की मांग उठाने वाली पत्र पत्रिकाएँ निकालनी शुरू की। तारकनाथ दास ने फ्री हिंदुस्तान पहले कनाडा से पत्र निकाला तो बाद में अमेरिका से। गुरुदत्त कुमार ने कनाडा में यूनाइटेड इंडिया लीग बनाई और स्वदेश सेवक पत्रिका भी निकाली। कनाडा और अमेरिका के अतिरिक्त इंग्लैंड, फ्रांस, जर्मनी, जापान व अन्य अनेक देशों में पहुँचे भारतीयों ने स्वतंत्रता की अलख जगाई। भारत से बाहर जाकर भारतीय स्वतंत्रता के लिए आंदोलन करने वाले भारतीयों में सबसे पहला चर्चित नाम श्यामजी कृष्ण वर्मा का है, जिन्होंने पहले इंग्लैंड और उसके बाद पेरिस से स्वतंत्रता का बिगुल बजाया। इंग्लैंड से शुरू हुआ इंडियन सोशियोलॉजिस्ट अंग्रेज़ों की कोपदृष्टि का शिकार होकर पेरिस पहुँचा और वहाँ से भारत और दूसरी जगहों पर पहुँचता रहा। पेरिस में श्यामजी कृष्ण वर्मा के साथ साथ सरदार सिंह राणा और मदाम भीकाजी कामा बहुत सक्रिय रहीं। 1907 के स्टुगार्ड में हुए समाजवादी सम्मेलन में भीकाजी कामा ने ही पहली बार भारत का झंडा फहराया। जर्मनी में वीरेंद्रनाथ चट्टोपाध्याय, जो चट्टो के नाम से चर्चित थे और चंपक रमन पिल्लई सक्रिय थे। इन्हीं के साथ स्वामी विवेकानंद के छोटे भाई डॉक्टर भूपेंद्रनाथ दत्त भी सक्रिय रहे। 1906 में इंग्लैंड पहुँचे विनायक दामोदर सावरकर ने अभिनव भारत व फ्री इंडिया सोसाइटी बनाए। उन्हीं से प्रेरित होकर पंजाब से पहुँचे मदनलाल धींगरा ने 1909 में करजन वायली की हत्या कर दी, जिसके कारण उन्हें डेढ़ महीने के भीतर ही लंदन में फांसी दे दी गई। भारत से बाहर भारत की आज़ादी के लिए फांसी पर चढ़कर शहीद होने वाले वे शायद पहले भारतीय थे। इसके 31 साल बाद एक और पंजाबी देशभक्त उधम सिंह ने जलियांवाला बाग के कुख्यात खलनायक ओडवायर की हत्या कर 1940 में लंदन में ही फिर शहादत हासिल की थी। इस बीच ईरान में सूफी अम्बा प्रसाद और कनाडा में भाई मेवा सिंह शहीद हुए। भूमिका 16 नवंबर 1915 को साढ़े उन्नीस साल के युवक करतार सिंह सराभा को उनके छह अन्य साथियों, बख्शीश सिंह, जिला अमृतसर, हरनाम सिंह, जिला सियालकोट, जगत सिंह, जिला लाहौर, सुरैन सिंह व सुरैन, दोनों जिला अमृतसर व विष्णु गणेश पिंगले।
के साथ लाहौर जेल में फांसी पर चढ़ाकर शहीद कर दिया गया। इनमें से जिला अमृतसर के तीनों शहीद एक ही गाँव गिलवाली से संबंधित थे। इन शहीदों व इनके अन्य साथियों ने भारत पर काबिज ब्रिटिश उपनिवेशवाद के खिलाफ 19 फरवरी 1915 को गदर की शुरुआत की थी। इस गदर यानी स्वतंत्रता संग्राम की योजना अमेरिका में 1913 में अस्तित्व में आए गदर पार्टी ने बनाई थी और इसके लिए लगभग 8000 भारतीय अमेरिका और कनाडा जैसे देशों में सुख सुविधाओं भरी ज़िंदगी छोड़कर भारत को अंग्रेज़ों से आज़ाद करवाने के लिए समुद्री जहाज़ों पर भारत पहुँचे थे। गदर आंदोलन शांतिपूर्ण आंदोलन नहीं था। ये सशस्त्र विद्रोह था, लेकिन गदर पार्टी ने इसे गुप्त रूप न देकर खुलेआम इसकी घोषणा की थी और गदर पार्टी के पत्र गदर, जो पंजाबी, हिंदी, उर्दू व गुजराती चार भाषाओं में निकलता था, के माध्यम से इसका समूची भारतीय जनता से आह्वान किया था। अमेरिका की स्वतंत्र धरती से प्रेरित हो अपनी धरती को स्वतंत्र करवाने का ये शानदार आह्वान अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम से प्रेरित था और ब्रिटिश उपनिवेशवाद ने जिसे अवमानना से गदर नाम दिया, उसी गदर शब्द को सम्मानजनक रूप देने के लिए अमेरिका में बसे भारतीय देशभक्तों ने अपनी पार्टी और उसके मुखपत्र को ही गदर नाम से विभूषित किया। जैसे अठारह सौ सत्तावन के गदर यानी प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की कहानी बड़ी रोमांचक है, वैसे ही स्वतंत्रता के लिए दूसरा सशस्त्र संग्राम यानी गदर भी चाहे असफल रहा, लेकिन इसकी कहानी भी कम रोचक नहीं है। विश्व स्तर पर चले इस आंदोलन में 200 से ज्यादा लोग शहीद हुए। गदर व अन्य घटनाओं में 315 से ज्यादा ने अंडमान जैसी जगहों पर काले पानी की उम्रकैद भुगती और 122 ने कुछ कम लंबी कैद भुगती। सैकड़ों पंजाबियों को गांवों में वर्षों तक नजरबंदी झेलनी पड़ी। उस आंदोलन बंगाल से रास बिहारी बोस व शचीन्द्रनाथ सान्याल, महाराष्ट्र से विष्णु गणेश पिंगले व डॉक्टर खान खोजे, दक्षिण भारत से डॉक्टर चेंचैया व चंपक रमन पिल्लई तथा भोपाल से बरकतुल्ला आदि ने हिस्सा लेकर उसे एक और राष्ट्रीय रूप दिया तो शंघाई, मनीला, सिंगापुर आदि अनेक विदेशी नगरों में हुए विद्रोह ने इसे अंतर्राष्ट्रीय रूप भी दिया। अठारह सौ सत्तावन की भांति ही गदर आंदोलन भी सही मायनों में धर्मनिरपेक्ष संग्राम था, जिसमें सभी धर्मों व समुदायों के लोग शामिल थे।
गदर पार्टी आंदोलन की यह विशेषता भी रेखांकित करने लायक है कि विद्रोह की असफलता से गदर पार्टी समाप्त नहीं हुई, बल्कि इसने अपना अंतर्राष्ट्रीय अस्तित्व बचाए रखा व भारत में कम्युनिस्ट पार्टी में शामिल होकर व विदेशों में अलग अस्तित्व बनाए रखकर गदर पार्टी ने भारत के स्वाधीनता संग्राम में महत्वपूर्ण योगदान किया। आगे चलकर 1925-26 से पंजाब का युवक विद्रोह, जिसके लोकप्रिय नायक भगत सिंह बने, भी गदर पार्टी व करतार सिंह सराभा से अत्यंत रूप में प्रभावित रहा। एक तरह से भगत सिंह का व्यक्तित्व व चिंतन गदर पार्टी की परंपरा को अपनाते हुए उसके अग्रगामी विकास के रूप में निखरा। करतार सिंह सर गदर पार्टी के उसी तरह नायक बने, जैसे बाद में 1925-31 के दौरान भगत सिंह क्रांतिकारी आंदोलन के महानायक बने। यह अस्वाभाविक नहीं है कि करतार सिंह सराभा ही भगत सिंह के सबसे लोकप्रिय नायक थे, जिनका चित्र वे हमेशा अपनी जेब में रखते थे और नौजवान भारत सभा नामक युवा संगठन के माध्यम से वे करतार सिंह सराभा के जीवन को स्लाइड शो द्वारा पंजाब के नवयुवकों में आज़ादी की प्रेरणा जगाने के लिए दिखाते थे। नौजवान भारत सभा की हर जनसभा में करतार सिंह सराभा के चित्र को मंच पर रखकर उसे पुष्पांजलि दी जाती थी। करतार सिंह सराभा गदर पार्टी आंदोलन के लोकनायक के रूप में अपने बहुत छोटे से राजनीतिक जीवन के कार्यकलापों के कारण उभरे। कुल दो तीन साल में ही सराभा ने अपने प्रखर व्यक्तित्व की ऐसी प्रकाशमान किरणें छोड़ी कि देश के युवकों की आत्मा को उसने देशभक्ति के रंग में रंग कर जगमग कर दिया। ऐसे वीर नायक को फांसी देने से न्यायाधीश भी बचना चाहते थे और सराभा को उन्होंने अदालत में दिया बयान हल्का करने का मशविरा और वक्त भी दिया। लेकिन देश के नवयुवकों के लिए प्रेरणा स्रोत बनने वाले इस वीर नायक ने बयान हल्का करने की बजाय और सख्त किया और फांसी की सजा पाकर खुशी में अपना वजन बढ़ाते हुए हंसते हंसते फांसी पर झूल गया। सराभा की लोकप्रिय गजल करतार सिंह सराभा की यह गजल भगत सिंह को बेहद प्रिय थी। वे इसे अपने पास हमेशा रखते थे और अकेले में अक्सर गुनगुनाया करते थे। यहीं पाओगे महशमे जबा मेरी बयां मेरा, मैं बंदा हिंद वालों का हूँ है हिंदोस्तां मेरा। मैं हिंदी ठेठ हिंदी जात हिंदी नाम हिंदी है, यही मजहब यही फिरका यही है खानदा मेरा। मैं इस उजड़े हुए भारत का यक मामूली जर्रा हूँ, यही बस एक पता मेरा यही नामो निशा मेरा। मैं उठते बैठते तेरे कदम लूम चूम ए भारत। कहाँ किस्मत मेरी ऐसी नसीबा ये कहाँ मेरा, तेरी खिदमत में ऐ भारत।
ये सर जाए ये जां जाए, तो समझूँगा कि मरना है हयाते जादवा मेरा।